तो इस एपिसोड की शुरुआत वहीं से होती है जहाँ से पिछला एपिसोड खत्म हुआ था। डिवाइन रिवाइन रियून्स के अंदर आ जाता है अपने चेहरा कवर करके। एक लड़का आता है पीछे से, वो कहता है भाई साहब आप नए नए लगते हो, जैसे कि पहली बार यहाँ पे आ रहे हो, मैं आपका गाइड यहाँ पे बन सकता हूँ, बड़ा भरोसेमंद गाइड हूँ। हमारा मैं कहता भी कहता मैं कैसे मानूँ कि तू भरोसेमंद है, ऐसा तो क्या कर देगा। ये भी कहता पहली बात यहाँ पे जितने भी म्यूटेंट जानवर है ना, मैं सबके बारे में जानता हूँ, कौन कैसा है, कौन कहाँ से रहता है। उसके अलावा जो बड़े बड़े लोग यहाँ पर या फिर कुछ भी ऐसा है, मुझे हर एक चीज़ के बारे में डिटेल में पता है, मैं जो आपको अच्छे से बता दूंगा। और पक्का आपको भाई ना वो जीन स्टोन यहाँ पे चाहिए ना, मैं आपको अच्छे दाम पे भी दिला दूंगा। और मैं ना हमारा मैं कहता कहता बस कर बस कर बस कर बस कर, मुझे मेन बस जीन स्टोन यहाँ पे चाहिए, तो बताइए यार कहाँ से कैसे दिलाएगा। वो भी कहता है जीन स्टोन ना, ओके तो चलो मैं आपको यहाँ पे बताता हूँ। यह ज़्यादातर जो लोग आते हैं ना आपके जैसे, उस स्टोन के लिए आते हैं, क्योंकि मैंने उस स्टोन की ज़्यादा कीमत यहाँ पर है। हमारा मैं कहता भी कहता कहाँ से मिलाएगा तू ये बताना। वो भी कहता मैं आपको मिलाऊंगा, लेकिन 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 ज़्यादातर जो डिवाइन स्टोन सेलर है ना भाई, उनका मोह मोह हो चुका है। हमारा मैं कहता भी कहता तू बताएगा क्या तू कहाँ से दिलाना चाहता है। पीछे से एक आदमी आता है और कहता है हेलो भाई साहब, वो मेरे से दिलाना चाहता है। तो वो गाइड भी कहता है या मैं इनसे दिलाना चाहता हूँ, मिस्टर हाई इनका नाम है यार, क्या ना ये हमारे पूरे सिटी के सबसे बेहतरीन ओनर यहाँ पर है, वही जीन स्टोन के। वो भी कहता है यस ये पूरे सिटी में जितना भी जीन स्टोन है ना सेवेंटी परसेंट में यहाँ पे बेचता हूँ, और हाई क्वालिटी का सबसे बेहतरीन, ऐसा बेहतरीन तुझे और कहीं से भी नहीं मिलेगा, बाकी सब टट्टी बेचते हैं। हमारा मैं कहता भी कहता है पहले मुझे थोड़े से सैंपल यहाँ पे दिखाओ, जो सैंपल का भी यूज़ करके टेस्ट यहाँ पे करना चाहूँगा, उसके बदले मैं तुमको थोड़े से पैसे दे दूंगा। वो भी कहता हूँ कि ठीक है चलेगा। तो हमारा मेक कटर सैंपल यहाँ पे लेता है और उसके हाथों में था। वो भी सोचता है उसने टोटल मेरे को इक्कीस स्टोन यहाँ पे दिया है। अब मैं गारंटी के साथ नहीं बोल सकता कि भाई ये काम आएगा या नहीं आएगा, ट्राई मार के देख लेता हूँ। तो एक इसको वुल्फ दिखाई देता है एक पहले लेवल का, तो सोचता है ये तो वुल्फ यहाँ पर है, अगर सच्ची में ये जो स्टोन काम आएगा तो मुझे अपने किसी क्रिएचर पे नहीं करना, काम नहीं आया तो स्टोन वेस्ट हो जाएगा ना, या फिर क्रिएचर को नुकसान हो गया तो वुल्फ पे करके देखता हूँ, ये वुल्फ मेरा क्रिएचर नहीं है। तो कहता है ये ले मेरे वुल्फ है, जाओ कैच it है। वुल्फ जाता है कैच करता है तो होता है म्यूटेशन यहाँ पर होता है, गंदा वाला म्यूटेशन हो जाता है, इतना गंदा कि देख सकते हैं भाई वो कितना ज़्यादा ट्रांसफॉर्म होने लग जाता है। हमारा मेक कटा भी देखता हुआ यार एक स्टोन से देखते ही देखते क्या म्यूटेशन हो गया भाई इस रैबिट का, बढ़िया यार मजा ही आ गया। रैबिट का नहीं भाई वुल्फ का। यार देखो इतने इतने सारे मांगा एक्सप्लेन करता हूँ, ऊपर से इतने इसमें ही गॉब्लिन है, स्केलेटन है, इतना उतना है कि भाई नाम ही भूल जाता हूँ, बाकी मांगास की तो बात अलग रख दो। तो हमारा मेक कटर खुश हो ही रहता, उतने में ऑटोमेटिक ब्लास्ट हो जाता है। जी हाँ वो वुल्फ ब्लास्ट हो जाता है। तो हमारा मेक कटर भी लाइक यही यही डर था मुझे, कोई साइड इफेक्ट हो गया, ब्लास्ट हो गया, चलेगा। सुनो मैं एक और चीज़ बताना भूल गया, यहाँ पे दो टाइप के स्टोन मिलेंगे, एक होता भी जीन स्टोन जिससे तुम म्यूटेशन करवा सकते हो, जैसे हमारा मेक कटर ने वुल्फ करवाया, और जो म्यूटेशन वाले जानवर होते हैं ना उनकी बॉडी के अंदर म्यूटेशन स्टोन यहाँ पे तैयार होता है। तो जैसे वुल्फ ब्लास्ट हुआ ना उसकी बॉडी से वो म्यूटेशन स्टोन मिल जाता है। तो ये भी कहता है चलो सही है यार, वुल्फ जैसे और भी जानवर को ढूंढ के उनको स्टोन देता हूँ ताकि वो लोग भी ब्लास्ट हो जाए और मेन मुझे म्यूटेशन स्टोन मिले। ये म्यूटेशन ज़्यादा इंपॉर्टेंट है जो मेरे को डीबीएटी पॉइंट भी दिलाएगा और मेरे क्रिएचर्स की एबिलिटी बढ़ाएगा। तभी पीछे से भाई वुल्फ पे बैठा हुआ एक आदमी आता है, कहता सुन भाई मैंने देखा तेरे पास है ना भाई जीन स्टोन भी है, वो भी मुझे दे दे और ये जो म्यूटेशन स्टोन है ना ये भी दे दे। हमारा मेन कटर कहता भाई मैं तुझे उससे भी बेहतरीन चीज़ देता हूँ, मुँह में ले ले। उसको आ जाता गुस्सा, कहता सारे वुल्फ आ जाओ, तो अपने डोमेन से वुल्फ निकाल लेता है अटैक करने के लिए। हमारा मेन कटर अपना जो ड्रैगन ट्रांसफॉर्मेशन है ना वो ऑन कर लेता है और एक एक करके जो भी वुल्फ है ना उनको मारने लग जाता है, काफ़ी सारे वुल्फ को मार देता है। तो लड़का भी कहता है साले तू मेरे वुल्फ को मारेगा, जाओ या तुम लोग अटैक करो। तो एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी लेवल के वुल्फ को भेज देता है। तो हमारा मेन कटर भाई उड़ जाता है, हाँ हवा में उड़ जाता है। कहता है सालो तुम वुल्फ हो, ज़मीन पे चल सकते हो, लेकिन मेरे पास पंख है, मैं उड़ भी सकता हूँ, अगर माँ का दूध पिया तो ऊपर आके दिखाओ। तो वो भी कहता है साले तू मेरे को चैलेंज कर रहा है कि मैं ऊपर आके दिखाऊं, अभी मैं तुझे नीचे लाता हूँ। तो अपना कुछ डोमेन का पावर यूज़ करता है, हमारे मेन कटर का जो ग्रेविटी है ना वो बढ़ा देता है, बेचारा उड़ भी नहीं पाता और नीचे गिर जाता है। और नीचे गिरने के बाद भागने लग जाता है कि भागो या सॉरी, अरे आपको मजाक नहीं उड़ाना चाहिए था। आगे रास्ता दिखता है जिस पे लिखा हुआ था कि आगे मत आना। हमारा मेन कटर भी लग आगे नहीं गया तो पीछे से वुल्फ मार डालेंगे, आगे जाना ही पड़ेगा। वो आदमी भी कहता कुछ भी हो जाए उस लौंडे को आगे जाने मत देना, रोको। तो भाई जैसे वो रोकने की कोशिश करे, आगे साइड है ना भाई रैबिट आ जाते हैं म्यूटेशन वाले, बंदर आ जाते हैं म्यूटेशन वाले, न जाने कौन कौन से जानवर थे म्यूटेशन वाले। हमारा मेन कटर भी लाइक पीछे वुल्फ और आगे ये बंदर और न जाने कौन कौन यहाँ पर है। ये काम कर सकता हूँ, इनको आपस में लड़ाकर आगे भाग जाता हूँ। तो लिटरली भाई उन सबको आपस में लड़वा कर है ना वो खुद आगे निकल जाता है। तो आदमी को भी गुस्सा आता है, जो एक्स्ट्रा म्यूटेशन थे वही जो बेकार सब थे कुत्ते वगैरह, उन सबको दूर करता हूँ। कहता है हट यार, इन सब के चक्कर में अगर ये बीच में ना आते मेरा वुल्फ उनका पीछा कर लेते, न जाने वो आदमी वो आदमी वो आदमी कहाँ भाग के चला गया, कभी ना कभी तो आएगा ही। उस आदमी की ओर यानी हमारे मेकटर की ओर आते हैं, जो कि वही पानी के आसपास देख रहा था। पानी में से एक मछली दिखाई देती है जिसकी दो टांगे थी इंसानों जैसा। तो ये भी कहता बाप रे यार, ये जीन स्टोन ने क्या कर दिया, सबको अलग ही लेवल के म्यूटेशन बना दिया है। हाँ लेकिन इनको मैंने मारा तो इनकी बॉडी से मुझे मिल जाएगा म्यूटेशन स्टोन जो मुझे यहाँ पे चाहिए। जैसे वो आगे जाता है तो अजीब अजीब से जानवर यहाँ पे दिखाई देते हैं। ये भी सोचते हैं एक सेकंड, ये जानवर तो बड़े कमज़ोर लगते हैं, इनको मार के इनके अंदर से मैं एक क्रिस्टल निकाल सकता हूँ। तो एक ब्लास्ट होने वाला क्रिस्टल था जो फेंक देता है, जिससे उनकी बॉडी ब्लास्ट होती है और बॉडी से आराम से वो जो स्टोन चाहिए था मिल जाता है। फिर रात हो जाती है, रात में सोने के लिए कोई जगह चाहिए था, लेकिन इस सेफ एरिया जहाँ पे वो आदमी ना आ सके, वो आदमी डेमी गॉड लेवल का है, उससे मैं टिक नहीं पाऊंगा। तो इसको एक लोकेशन दिखाई देता है, लोकेशन पे आ जाता है जो कि एक टाइप का किला था, वही जहाँ पे राजा महाराजा रहते थे। ये भी सोचता नहीं यार कोई है क्या यहाँ पर, नहीं कोई भी यहाँ पे नहीं है, मैं आराम से यहाँ पे देख सकता हूँ। तो जैसे वो अंदर जाता है ना
अंदर साइड उसको पेपर दिखाई देता है, बहुत सारे पेपर पड़े हुए थे। तो ये भी डाउट में आ जाता है पेपर, ये पेपर कैसे यहाँ पर आया। जैसे और आगे जाता है कुछ लोग दिखाई देते हैं, जो लोग है ना नकाब यहाँ पे पहने और कुछ तो यहाँ पे कर रहे हैं आपस में बातचीत। तो हमारा मेन कैरेक्टर और डाउट में आ जाता है कि एक सेकंड, हम ये लोग यहाँ पे कौन है और क्या करना चाहते हैं।
तो हमारा मेकट उन लोग की बात सुनता है तो उनकी बातों में बोला जाता सुन भाई बहुत ज़्यादा मेहनत किया हमने, बिलियंस ऑफ डिवाइन पॉइंट लगा दिया, अगर आप फेल हो गए ना तो कसम से हमारे ट्रू गॉड बहुत ज़्यादा गुस्सा करेंगे। दूसरा भी कहता है टेंशन ना ले भाई, बहुत मेहनत किया, बहुत ही पैसा लगाया, बहुत ही टाइम लगाया है, फेल नहीं होगा, हम पूरा करेंगे सेरेमनी। तो कोई सेरेमनी था जिसमें कोई सील था, वो सील यहाँ पे तोड़ा जाता है और सील टूट भी जाता है। ये लोग कहते हैं चलो फाइनली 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 हमने ये सील यहाँ पे हटा दिया इस सिविलाइजेशन का। तो हमारे मेकटर को याद आता है, या, या आने से पहले मैंने पढ़ा था कि जैसे बोला ना इस जगह को इंसान ने बनाया लेकिन बीच में छोड़ दिया था उन्होंने, और उसके बाद फिर रेडियो एक्टिव सब्सटेंस से सब कुछ बेकार कर दिया। तो उन्होंने क्यों छोड़ा था? क्योंकि ये उनको आइडिया लग चुका है यहाँ पे कुछ तो ऐसा सील है जो अगर टूट गया, आज़ाद हो गया तो गड़बड़ हो सकता है, मुसीबत आ सकता है, तो बीच में छोड़ के चले गए। लेकिन इनकी बातों से लगता है कोई ट्रू गॉड लेवल का बंदा है जिसने इनको काम दिया है सील तोड़ने का। भाई ट्रू गॉड लेवल का बंदा है, thank God इसके अंदर ट्रू गॉड लेवल के बंदे आने से फॉरबिडन है, max to max demi god level के ही आ सकते हैं, वरना भाई मेरी बैंड बज जाती। निकलता हूँ यहाँ से, और निकलने को तैयारी था, उतने में सिस्टम में नोटिफिकेशन आ जाता है कि भाई प्रोग्रेस हो रहा है, वार्निंग यहाँ पे आ रहा है, अभी अभी ये डिटेक्ट हुआ है कि भाई अनसील हो चुका है, वो अनसील होने के बाद ना बवाल मचाएगा, स्पेशली टारगेट बनाएगा और आप उसके टारगेट के इंपॉर्टेंट हो सकते हो। तो हमारा मैं कहता है शिट मेरे को भी टारगेट बनाएगा क्या, मैंने क्या बिगाड़ा है। और जो अनसील आइटम है ना वो भी कहता है हेलो यार कैसे हो तुम सब, तो बस नॉर्मल गॉड लेवल के बंदे हो, चलो कोई बात नहीं। क्या ना भाई मैं वेसल बनाना चाहता हूँ, यानी तुम लोग के किसी एक बॉडी पे कब्जा करना चाहता हूँ, लेकिन कौन होगा वो लकी बंदा है जो मुझे मेरी बॉडी यहाँ पे देगा। और ये चैप्टर यहीं पे ख़त्म हो जाता है। इतना तो आइडिया लग चुका है वो पक्का हमारे मेन कैरेक्टर की ही बॉडी पे कब्जा करने की कोशिश करेगा। तो देखते क्या होता है। देखो कल इसके लास्ट वीडियो यहाँ पर आएंगे, हाँ, पाँच या छः चैप्टर बचा हुआ है जो दो वीडियो में कवर हो जाएगा कल के कल। परसों से कोई नया मांगा स्टार्ट कर दूंगा, कोई ऐसा ही तगड़ा सा मांगा पता है तो मुझे बता दो। सही मांगा था यार, जो सही मांगा होता है ना उसमें या तो चैप्टर छोटे होते हैं या तो चैप्टर ही कम होते हैं, इसमें दोनों ही थे, मतलब चैप्टर भी कम थे और चैप्टर भी छोटे थे। फिफ्टी टू चैप्टर्स थे, अगर लंबे चौड़े होते ना तीस पैंतीस एपिसोड भी बन जाते तो सही थे, लेकिन बीस के अंदर ही खत्म होने वाले, क्या ही कर सकते हैं। मिलते किसी और वीडियो में, जब तक के लिए बाय बाय।